आपने आज तक जितने भी इंटर्व्यू दिये होंगे उसमें मुझे लगता है कि ये प्रश्न आप से हमेशा पूछा गया होगा कि वो उस गोल्ड मेडल की क्या कहानी है जो उस्ताद अमिनुत दिन डागर साहब ने आपको दिया था जी वो 1987 की बात है 1987 भोपाल में एक धुरुपत का बहुत बड़ा आयोजन हुआ था उसमें काफी बड़े-बड़े धुरुपत के संगीत के आये थे और उसमें मैं महज 21 सान का था और उसमें मेरा भी वहाँ एक कारेकरम रखा था और मेरा कारेकरम हो रहा है और यहां सामने अमीनुदिन खांसाब मेरे दोनों गुरु और भी बड़े-बड़े धुरुपत के संगीत के संगीत जगत के बड़े-बड़े गुणी कलाकार सब बैठे हुए थे और अच्छी ओडियन्स बैठी हुई थी और मेरा जैसे ही गाना खतम हुआ तो मुझे तो कुछ पता नहीं था मतलब तो जैसे ही खतम हुआ तो आयो जग आके बोले मैं उटने लगा तो बले नहीं आप बैठी है तो मैं बैठ गया फिर वहां एक अनॉंसमेंट हुआ कि असाद अमीन-दीन डागर साब उदय को उनके गाने से हो एक आशिरवात के स्वरूह उनको अच्छा लगा तो एक आशिरवात के स्वरूह में वह गोल्ड बेडल देना चाहते तो मुझे एक Gold Medal दूने नानौन्स किया और मेरे दोनों उस्ताद, जो कि अमीन अदिन खाँ साब से छोटे भाई थे दोनों, उनके कजन तो मेरे को सीखने के लिए Gold Medal दिया और मेरे दोनों उस्ताद को सिखाने के लिए भी Gold Medal दिया कि आपने अच्छा सिखाया इस बच्चे को और ये मेरे ख्याल से ये मेरे लिए जो अमीन अदिन खाँ साब डागर साब जो एक सूर्य के समान उनका जो व्यक्ति मत्तु था उनसे ये आशिरवाद के रूप में और प्रोटसान के रूप में मुझे ये दिया जाना ये मेरे लिए जीवन की बहुत बड़ी घटना है और मेरा बहुत बड़ा सौफाग कि मैं अपने आपको बहुत सौफागिशाली बानता हूँ कि मुझे उनका आशिरवाद इसमे फ्राप्त हुआ और उसके पश्चात में जब-जब उनको कलकता आया जब-जब मिला उनका आशिरवाद हमेशा मुझे मिला और ये मेरे लिए बहुत बड़ा संस्मरिनी अनुभव रहा उदे जी हम इस इंटर्विव को और आगे बढ़ाएं उससे पहले गुजारिश करेंगे कि कोई बंदिश जो आप हमें सुनाना चाहें जी मैं राग जिन्जोटी में एक धुरूपद जो तेवरा काल में अनी बद्ध है वो प्रस्तुत करता हूं झाह प्रस्तुत है लारी मारी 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 मा लेता रना र रीन्ना रेना रना हुँ न र ऑस से भारा रहन आना इन्मू करता अना अतनाद संगत करता तामत सूरन भेद विस्तार रागनिरूप ज्यान धर आना अतनाद संगत करता तामत आना इन्मू आनाद प्राथम धेद शुतियाना कारत सूरनारा मुनि आनाद प्राथम धेद शुतियानाद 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 आडान आडान, आडान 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 Sपित अच्छा होते जी हम धुरुपत के बारे में हमेशा से सुनते आए हैं कि धुरुपत एक ऐसी कला है जो अब विलुप्त हो रही है यानि बहुत जादा कलाकार इसके बचे नहीं है या लगबग वैसा ही है जैसे आप शेहनाई की बात कर लें या आप सारंगी की बात कर लें स अगर उप शास्त्री संगीत में हम जाए तो टपा की बात कर लें या या वो शेलियां हैं जो कहीं न कहीं विलुप्त होती जा रही है तो मैं आप से समझना चाहूंगा कि क्या वाकई ये सच है कि धुरुपत जो है वो विलुपत होती हुई शेली है उस तरफ बढ़ रही कि एक समय था जब हमारे देश में धुरुपत ही था ख्याल का विश्कार नहीं हुआ था तो उस समय सब धुरुपत गायक ही थे और आज भी हम जब ख्याल के सब घराने देखते हैं तो उनके जो पूरवश थे या उनके घरानों के जो संस्था पक थे वो बैसिकली तो अब ये कारण तो बहुत सारे रहे होंगे कि जिसकी कारण ये धुरुपत धीरे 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 कम हो गया और फिर गाने वाले कम हुए तो फिर कारेक्रम कम हुए सिखाना भी कम हुआ ऐसा सब धीरे धीरे कम हो गया और एक बात और मैं कहना चाहूंगा कि इसकी जो इसका जो ऐसे पक्ष थे जो ठीक नहीं थे वो लोगों के सामने ज्यादा आए और जो इसमें अच्छा हिया हैं, जो इसमें एक खासियत है, वो खासियत लोगों तक उतनी पहुच नहीं पाई, मुझे ऐसा लगता है या लोगों ने उतना गंभीरता से उसको लिया नहीं, तो खैर कारण और भी बहुत सारे रहे हैं, हम कारणों में नहीं जाना चाहते हैं, पर जो भी रहा है सत्य तो यह है कि यह कम होता गया, और आज भी यह ख्याल गाईकी की तुना में काफी कम है, पर इतना मैं कहूंगा कि जो आज से 40-50 साल पहले जो एक धुरुपत की स्थिती थी उसमें डागर बंदुओं का परिवार, मलिक बंदुओं का परिवार और कुछ दो-तीन लोग सिया रामतिवारी जी, रामचुतर जी ये लोग ऐसे ये चार्चे नाम ही केवल दुपत के लिए उसमें आते थे ज्यादा से ज्यादा और वो भी बहुत कम होता था पर पिछले 25-30 सालों में धीरे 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 ये काफी बढ़ता गया है और इसका काफी प्रचार-प्रशार हो गया है लोग सीखना चाहते हैं और अब ये सत्य बात तो है कि मेरे पास हर अप्ते फोन आते हैं कि हम सीखना चाहते हैं और मुझे मना करना पड़ता है कि मैं कितने इस विद्यार्थियों को सिखाऊंगा तो मेरे ख्याल से अब ये अगर हम खयाल गाए कि इसे इसका अगर compare करें कि खयाल गाए कि कितनी लोगोप्री हैं, कितने लोग सीखते हैं, कितने गाने वाले हैं कितने गाने वाले हैं, उसकी तुन्या में बहुत कम हैं, पर थूपत निश्चित तोर पर आगे बढ़ा है, बढ़ रहा है और बढ़ेगा इसके गाने वाले, सीखने वाले, सिखाने वाले, इसके कारे करम सभी काफी बढ़े हैं तो ये एक बहुत अच्छा इसके अंदर से एक हमें एक आशा का एक मैं आशानवीत हूँ इसमें बहुत की आगे बढ़ेगा और लोग सीखेंगे इसको ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राये रखें इसके अलावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरूपता पहलाने का एक मंच है जो ए पूटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे